Jio POS plus application के अंदर सबसे पहले लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद आपको ई केवाईसी के ऊपर टैप करना है। सेलेक्ट ऑर्डर के ऑप्शन पे टैप करके मोबाइलिटी को सेलेक्ट करना है और डन के ऑप्शन पे टैप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपके सामने एक्टिवेशन फॉर्म आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो कस्टमर आधार ई केवाईसी का। तो यहाँ पर कस्टमर अगर अपने साथ आधार नंबर लाया है तो आपको ऊपर में आधार आईडी के ऑप्शन पर टिक करना है। अगर कस्टमर अपने साथ वर्चुअल आईडी लेकर आया है तो वर्चुअल आईडी के ऑप्शन पर टिक करके यहाँ पर आधार कार्ड का बारह डिजिट नंबर यहाँ पर आपको डाल देना है। नीचे यहाँ पर आपको नो करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कस्टमर का लाइव फोटो लेने के लिए फ्रंट और बैक साइड का यहाँ पर कैमरा दिया जाएगा। तो यहाँ पर प्लस वाला आइकन पर टैप करना है और यहाँ पर आपको जो है कस्टमर का लाइव फोटो व्हाइट बैकग्राउंड में यहाँ पर आपको सही तरीके से कैप्चर कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हो ऊपर में क्रॉस वाला ऑप्शन पर टैप करना है और यहाँ पर कस्टमर का फोटो आपको सामने आ जाएगा। यहाँ पर आप रिव्यू करना चाहते हो तो रिव्यू कर सकते हो, नहीं तो इसे ऊपर के स्क्रॉल करके यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को आपको पढ़ लेना है। कस्टमर को यहाँ पर दिखा के नीचे यहाँ पर I agree capture के ऑप्शन पर टिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर टैप करोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा पेज लोड होगा और यहाँ पर कस्टमर का फोटो यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अपना बायोमेट्रिक मशीन को कनेक्ट करना है और यहाँ पर सही तरीके से बायोमेट्रिक मशीन कनेक्ट हो जाता है तो यहाँ पर फिंगर जो है कस्टमर का लाइट जब यहाँ पर जलेगा फिंगर मशीन पे तो यहाँ पर आपको कस्टमर का फिंगर लगवा देना है। यहाँ पर customer Aadhaar e KYC successfully submit हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर कस्टमर का डिटेल आपके सामने शो करेगा, जैसा कि यहाँ पर कस्टमर का नाम, कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर कस्टमर का फादर नेम, कस्टमर का यहाँ पर आपको जो है जेंडर सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको जो है कस्टमर का अल्टरनेट नंबर यहाँ पर आपसे मांगा जाएगा तो कस्टमर का अल्टरनेट नंबर आपको सही तरीके से डालना है, क्योंकि यहाँ पर जो है आपको सिम एक्टिवेशन का यहाँ पर ओटीपी जाएगा। अगर आप गलत डालोगे तो यहाँ पर आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। यहाँ पर कस्टमर का ईमेल आईडी है तो नीचे आप ईमेल आईडी डाल सकते हो, अगर नहीं है तो छोड़ देना है। उसके बाद इसे ऊपर के स्क्रॉल करके यहाँ पर नीचे नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप नेक्स्ट करोगे तो आपके सामने एक्टिवेशन फॉर्म आएगा। यहाँ पर प्रीपेड के ऑप्शन पर टिक करना है और यहाँ पर आपको प्लान सेलेक्ट कर लेना है, जो प्लान देना चाहते हो। यहाँ पर आपको जो है कस्टमर का प्लान सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको one two three four five डाल देना है। यहाँ पर ओके कर ओके करने के बाद आपको इस जगह पे टिक करना है और यहाँ पर सिम कार्ड का जो क्यूआर कोड होता है वो यहाँ पर आपको सही तरीके से स्कैन कर लेना है। जितना बार स्कैन करोगे उतना बार आप यहाँ पे नंबर को चेंज कर सकते हो। मोबाइल नंबर को यहाँ पर आपको जो है ऊपर में सिम नंबर आ जाएगा, नीचे I M I number आ जाएगा, फिर मोबाइल नंबर आ जाएगा और यहाँ पर आपको नो पे टिक करके नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक करना है और यहाँ पर प्रोसीड कर देना है। यहाँ पर आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आएगा तो यहाँ पर आपको जो अपना फिंगर लगाना है रिटेलर का, यहाँ पर फिंगर मशीन को फिर से कैप्चर करना है सही तरीके से और यहाँ पर लाइट जलने पे फिंगर अपना लगा देना है। यहाँ पर एजेंट का ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा तो यहाँ पर आपको बैक करना है। यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट अपलोड होने लगेगा, जैसा कि आप देख सकते हो। थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर जैसे ही पूरी तरीके से डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाता है तो यहाँ पर मैं आपको आगे बताता हूँ, थोड़ा देर वेट कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पर टोटल यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुका है। यहाँ पर आपके सामने एक नया पेज ओपन होकर आएगा, जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको कैश वाले ऑप्शन पर टिक करना है और यहाँ पर आपको अमाउंट दिखाएगा, यहाँ पर डन करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा वेट करना है।
ऑर्डर यहाँ पर आपका सक्सेसफुल सबमिट का यहाँ पर आपको जो है आ जाएगा मैसेज, जैसा कि आप देख सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पे सिम चालू कर सकते हो।